एवरीवन, मैं हूं Shaifaly Girdharwal और आप देख रहे हैं ConsultEase. और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस जो GST के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये केस है वैसे सेल्स टैक्स का। यहाँ पे कुल मिला के सात अलग अलग स्टेट्स के हाई कोर्ट ने इस तरह के मैटर्स पे डिसीजन दिए हुए थे, जिसमें से सिर्फ एक राजस्थान हाई कोर्ट के डिसीजन थे जो असेसी के फेवर में थे, बाकी मोस्टली रेवेन्यू के ही फेवर में थे। इसमें बहुत सारी क्रॉस अपील्स फाइल हो रखी थी, इधर साइड से भी, रेवेन्यू साइड से भी, तो इसलिए कोर्ट ने उन सारी अपील्स को डिस्पोज ऑफ करते हुए एक सिंगल डिसीजन दिया। तो यहाँ पे बात थी वारंटी के पार्ट्स की। एक जनरल सा बिजनेस प्रोसेस चलता है कि जब हम लोग कोई चीज़ परचेज़ करते हैं, कोई मैन्युफैक्चर्ड इक्विपमेंट, तो वो कार हो सकता है, टीवी हो सकता है, फ्रिज हो सकती है, किसी भी तरह का कोई भी इक्विपमेंट, कंप्यूटर्स, मोबाइल फ़ोन्स, तो उस पर एक वारंटी आती है और वो वारंटी जनरली फुलफिल करता है डीलर। तो यहाँ पे पहले मुझे जो करंट स्ट्रक्चर उसको समझना ज़रूरी है कि आप जब कार पर, हमारी साइट ConsultEase पे मैंने इसको पूरा अपडेट किया है, इसकी आप कॉपी वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं जो हमारे वहाँ के सब्सक्राइबर्स हैं। और साथ में जो हमारा ग्रुप है व्हाट्सएप अपडेट ग्रुप, जिसके लिए आप में से काफ़ी लोगों ने सब्सक्राइब भी कर रखा है, वहाँ पे भी इस केस को मैं अपडेट कर चुकी हूँ, वहाँ से भी आप इसको रीड कर सकते हैं। परचेज करते हैं तो आप भले डीलर से ले रहे हो, लेकिन एक्चुअली जो वारंटी का एग्रीमेंट होता है वो आपकी और कंपनी के बीच में होता है। तो अगर वो डीलर पर्टिकुलरली नहीं प्रोवाइड कराए तो किसी और के थ्रू कराना पड़ेगा, बट कंपनी को वो आपको प्रोवाइड कराना पड़ेगा। यहाँ पे इस एग्रीमेंट की एक खास बात यह है कि जो डीलर और कंपनी के बीच का जो रिलेशनशिप है, that is not of principal and agent, but that is of principal and principal. तो यहाँ पे कोर्ट ने कहा कि प्रिंसिपल एजेंट का नहीं होता, उनके एग्रीमेंट में स्पेसिफिकली प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल होता है। अब यहाँ पे दिक्कत क्या आई, पहले भी इस इशू पे कई बार बात होती है कि जो वारंटी के लिए पार्ट्स यूज़ हुए क्या वो टैक्सेबल होंगे, और जनरली जो एक कंसेप्ट आज तक इसमें डेवलप होके आई है, एक जो थॉट प्रोसेस डेवलप होके आया है वो ये कि वारंटी के जो पार्ट्स होते हैं उन पर टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि जब मैंने ओरिजिनल प्रोडक्ट्स को सेल किया था, तो लेट सपोज यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं एक कार का, तो जब आपको मैंने कार सेल की थी तो कार सेल करने के टाइम पे ही उसके प्राइस के अंदर मैंने वारंटी का प्राइस भी इंक्लूड कर लिया था। तो मैंने ये भी कंसिडर कर लिया होगा कि वारंटी में मुझे मान लीजिए हज़ार कार में से दस कार में पार्ट ख़राब होता है, मुझे चेंज करना पड़ता है, तो उसके हिसाब से मैंने एक एवरेज कॉस्ट निकाल के उस वारंटी की ऑलरेडी उस प्राइस में ऐड कर रखी है। तो जिस दिन अब आप पार्ट रिप्लेस कराने आ रहे हो, मान लीजिए छः महीने बाद या एक साल बाद, तो एक्चुअली में आज कोई नई ट्रांजैक्शन हुई नहीं। क्यों नहीं हुई ट्रांजैक्शन? क्योंकि ट्रांजैक्शन तो पहले ही हो चुकी थी, वारंटी तो आपको पहले ही दे चुकी थी, आज तो वो सिर्फ एग्जीक्यूट हो रही है। तो यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था, इस वजह से हम लोग जनरली सब यही बिलीव करते थे कि इसमें कोई टैक्सेबिलिटी नहीं आती, लेकिन टैक्सेबिलिटी यहाँ पे कोर्ट ने बोला कि उस पार्ट के लिए होगी, लेकिन कैसे होगी वो आपको समझना है। यहाँ पे जो तरीका है कार कंपनी का वो जनरली क्या होता है, कि डीलर्स को जो कार होती है वो कंपनी से तो परचेज करके रखनी पड़ती है अपने पास, साथ में जो parts होते हैं वो भी कंपनी कहती है डीलर को कि तुम अपने पास परचेज करके रखो। उसका रीज़न ये है कि कभी अचानक से अगर बायर आ गया तो फिर आप बोलोगे अच्छा मैं कंपनी में रिक्वायरमेंट भेजूंगा डिफेक्टिव पार्ट की, फिर वहाँ से सही पार्ट आएगा, फिर मैं लगाऊंगा, तो पता चला चार दिन इसी में घूम गए, बंदा बिना गाड़ी के चार दिन कैसे रहेगा, फिर वो आपसे परचेज ही नहीं करेगा, वो बोलेगा कि आपकी तो आफ्टर सेल सर्विसेज बकवास है, आपके तो parts ही नहीं मिलते। हम लोग के जनरल लैंग्वेज में बोलते हैं ना कि यार ये गाड़ी मत लेना, इसके तो parts ही नहीं मिलते ढंग से मार्केट में, है ना। तो वहाँ पे कंडीशन ये रखी हुई थी कंपनी ने कि आप अपने पास से पार्ट लगा दो जो आपने परचेज करके मुझसे लिया हुआ है, और जब आप डिफेक्टिव पार्ट मेरे पास भेज दोगे और उस पार्ट को मैं चेक कर लूँगी हाँ सच में डिफेक्टिव था और उसको पास कर देंगे, तो मैं आपको एक credit note इशू करूँगी। अब ध्यान रखना यहाँ पे credit note से मतलब क्या है कि आपने जो अपना सामान मेरे बिहाफ पे लगा दिया उसके लिए मैं आपको क्रेडिट दे रही हूँ, तो आपके अकाउंट में पैसे डिपॉजिट कर दूंगी बाकायदा और उसको मैं credit note के लिए कर लूँगी। यहाँ पे मैं अकाउंटिंग credit note की बात कर रही हूँ, GST के credit note की बात नहीं कर रही, दोनों डिफरेंट होते हैं, तो वहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना, वरना आप जब इस judgement को पढ़ोगे तो बार बार credit note वर्ड इस तरीके से यूज होगा, आप उसमें कंफ्यूज होते चल जाओगे। तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, आपको credit note दे दिया, मतलब उस पार्ट के लिए आपको क्रेडिट प्रोवाइड कर दिया कि हाँ भाई इतने रुपये का तुम्हारी तरफ से मेरी तरफ आ चुका है, जो मेरा तुम्हें देना बनता है और मैंने तुम्हारे अकाउंट में उसको ट्रांसफ़र करवा देना है। तो यहाँ पे जो कोर्ट है रेस्पेक्टेड Honorable कोर्ट, उन्होंने बोला कि जब उस पर्सन ने अपने पास से पार्ट लगाया और आपने उसको बाद में रिम्बर्समेंट करा, इसका मतलब क्या है कि वो पार्ट आपने आप, उसने आपके बिहाफ पे उसको लगाया था जो उसका अपना था। It means it was indirectly a sale from that person to you. अभी आपको थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा है, पर दोबारा से सोचो इस चीज़ को कि आपके पास एक पार्ट रखा है और हम सब ये लोग जान हम सब लोग ये चीज़ जानते हैं कि GST के अंदर जिसको आपने सेल किया क्या उसको डिलीवरी देना कंपलसरी है? Answer is no. आपसे मैंने कुछ परचेज किया तो क्या आप मुझे डिलीवरी दोगे? नहीं, आपने मेरे कहने पे इनको डिलीवरी दे दी तो भी तो सेल हो गई ना, सेल तो आपने मुझे ही की ना, फिर भी तो डिलीवरी आपने मेरे कहने पे इनको कर दी। तो यहाँ पे डीलर ने कोई पार्ट परचेज करके रखा हुआ है या वो मार्केट से परचेज करके लाया तो मुझसे किया या फिर मार्केट से मान लो परचेज किया, वो उसके स्टॉक का हिस्सा है और डीलर ने वो पार्ट मेरे कहने पे आपकी गाड़ी में लगा दिया और जैसे मुझे पता चल गया कि हाँ सही है ट्रांजैक्शन मैंने वेरीफाई कर ली, मैंने उसके पैसे आपको दे दिए, तो इसका मतलब ये ट्रांजैक्शन एक्चुअली हुई क्या? The essence of this transaction is कि आपने वो पार्ट एक्चुअली में मुझे सेल किया है और क्योंकि हमारा एक एग्रीमेंट था आपस में, तो आपने सेल करके उसको मुझे डिलीवर करने के बजाय मेरे कस्टमर की गाड़ी में लगा दिया। That was the agreement of warranty. तो यहाँ पे इस ट्रांजैक्शन पे कोर्ट ने कहा कि टैक्सेबिलिटी आएगी। judgement जो है वो सेल्स टैक्स का है। मैं फिर से आप लोगों को बता दूं, कभी आप बोलो कि GST में ढूंढते रहो फिर बाद में आप बोलो कि अच्छा मैम GST में बताई तो सेल्स टैक्स का था, लेकिन सेम इसकी एप्लीकेबिलिटी GST के अंदर भी हो सकती है क्योंकि ट्रांजैक्शन का एसेंस यहाँ पे बिल्कुल सेम ही बनेगा। अच्छा, यहाँ पे एक डिफरेंस क्या हो सकता है डिफरेंस ये हो सकता है कि अगर डीलर को जो पार्ट रिसीव हुआ, डीलर उस पार्ट को डिफेक्टिव को मुझे पहले चेक कराए और उसके बाद मैं उसको पार्ट भेजूँ और तब वो उस गाड़ी में लगाए, तो फिर यहाँ पे बात अलग हो गई, क्योंकि अब उसने अपना पार्ट नहीं लगाया जिस पे उसकी ऑनरशिप थी, उसने वो पार्ट लगाया जो मैंने उसको सेंड किया। लेकिन इस केस में भी अगर मैंने इसके लिए उसको कुछ एडिशनल चार्जेस पे किए हैं डीलर को फॉर दिस सर्विस, तो वो भी टैक्सेबल हो जाएगी। इस वाले केस में कोर्ट ने मना कर दिया था इस चीज़ के लिए कि टैक्सेबल नहीं होगी, उसने कहा क्योंकि ये सेल्स का हिस्सा नहीं है, ये सर्विस का है। तो वहाँ पे ऑब्वियसली कोर्ट मना करेगा क्योंकि बात सेल्स टैक्स की चल रही है। लेकिन GST में आके सिचुएशन चेंज हो गई, GST सिर्फ सेल्स पे नहीं लगता, वो सर्विसेज पे भी लगता है। तो GST के केस में थोड़ा सा बदलाव आ जाएगा कि अगर आप स्पेसिफिकली उसके लिए कुछ डीलर को पे कर रहे हो तो वो भी टैक्सेबल हो जाएगा। यहाँ पे सिर्फ एक केस में टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी, या तो मैंने पार्ट्स आपके पास सिर्फ रख के छोड़े हुए हैं without making you purchase them, आपको मैंने फोर्स नहीं किया कि नहीं तुम परचेज करके रखो अपने पास पार्ट्स या एक्सेसरीज, मैंने कहा कि नहीं ठीक है मेरे ही रखे हुए हैं भाई, ऐसे ही मेरे किसी बंदे का कुछ होगा तो आप इसमें से इसको लगा देना, उस केस में सेल नहीं होगा तो वहाँ पे टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी। लेकिन अगर आपने रखे हुए हैं, आपने अपने पास से कोई पार्ट यूज़ किया है उसके लिए, तो फिर उसकी टैक्सेबिलिटी आएगी। आई बिलीव कि ये जो मोडस ऑपरेंडी है, Tata Motors का केस है, लेकिन सारी कार कंपनी सेम ही यूज़ करती हैं, और ना सिर्फ कार कंपनी, बाकी जितनी भी इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स हैं वो सारे के सारे भी वही सेम मोडस ऑपरेंडी यूज़ करते हैं, सिर्फ एक दो केसेस को छोड़ के। जनरली क्या होता है, जैसे एप्पल का कोई पार्ट अगर ख़राब होता है तो उस केस में आपको पहले ऑर्डर प्लेस करना होता है, फिर वो उनके हेड ऑफिस से आता है या फिर एप्पल कंपनी से आता है तब आपको मिलता है। तो वहाँ पे केस डिफरेंट है, वहाँ पे ऐसा नहीं है कि उसने एक्सेसरीज परचेज करके रखी हैं, पार्ट्स परचेज करके रखे हैं तो आपके जाते वो हाथ के हाथ लगा के दे देंगे। तो यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि मोडस ऑपरेंडी क्या है आपके मैन्युफैक्चरर का, वो देखना। तो टैक्सेबिलिटी के हिसाब से मुझे लगा ये judgement बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको भी judgement अच्छा लगा होगा और मैं आप सब लोगों को रिकमेंड करूँगी कि एक बार पर्सनली आप इसको पढ़ो, बहुत सारे जजमेंट्स भी इसके अंदर डिस्कस हुए हैं। एंड जब भी हम कोई अच्छा लंबा judgement पढ़ते हैं तो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोविज़न पे तो क्लैरिटी अपने आप आती है। 106 पेज का judgement है ये, उतना लंबा भी नहीं है। अभी रिसेंटली तो एक 350 पेज का था जो हम लोगों ने डिस्कस किया था एक लास्ट टू द लास्ट वीडियो में। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी। Thank you so much.